Hello students, welcome back to my YouTube channel PROF.SHUBHAM TIWARI, जहां पे प्रोवाइड कराया जाता है हमारे कॉमर्स क्लास वाले बच्चों के जितने भी सब्जेक्ट हैं उसके syllabus, paper pattern and most important questions की वीडियो। बात करेंगे हमारा TYBcom का जो सीरीज चालू हुआ था financialaccounting में, लेक्चर नंबर 2। आज बात करने वाले हैं आपका ये है हैशटैग नंबर 2। क्लियर? चलिए, internalreconstruction हमारा टॉपिक चालू है। अगर Journal Entry आप देखते हो इस टॉपिक में सबसे ज्यादा जो बच्चों का टेंशन बढ़ता है वो है इसके Journal Entry को लेके, क्योंकि अगर Journal Entry आपको आ गया तो लेजर करने आ गया और लास्ट में आपकी बैलेंस शीट का कॉन्सेप्ट है आपका। बट मेन जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है वो पूछा जाता है आपकी Journal Entry and ledger concept. तो बच्चों को जो प्रॉब्लम है स्पेशली वही है। अगर मैं इन शॉर्ट, अगर प्रीवियस बच्चा, अ, प्रीवियस जो भी आपका वीडियो था कोई बच्चा नहीं देख के आया, तो इन शॉर्ट अगर मैं पूछूं internalreconstruction का क्या कॉन्सेप्ट था, तो मैंने बताया था सिंपल सा, अगर कोई कंपनी कंटिन्यूअस लॉस में चल रही है, अ, कुछ सालों से, पिछले कुछ सालों से, तो वहां पे जो स्पेशली हमारे शेयर होल्डर्स होते हैं, मीन्स लायबिलिटी होल्डर्स होते हैं, उनके साथ एक मीटिंग की जाती है और उनको बोला जाता है भाई कुछ हमको रिडक्शन दीजिए ताकि जो हमारी असेट्स की रियल वैल्यू है उसके इक्वल हो जाए, मतलब फाइनेंशियल पोजीशन कंपनी के स्ट्रांग दिखनी चाहिए। और वो कैसे दिखती है प्रीवियस वीडियो में डिटेल्स बताया था। उसी बेस पे कुछ Journal Entry ध्यान रखना, जो मैंने सेलेक्ट किया है मुझे ये लगता है कि अगर आप मेरे साथ में ये 10 कॉन्सेप्ट पढ़ लोगे तो कैसी भी एंट्री आएगी ऑलरेडी इसी में कवर हो जाएगी। जब आप अपना बुक देखते हो कोई भी पब्लिकेशन, जैसे यहाँ पे सामने मेरे जो भी पब्लिकेशन है मीन्स मनन प्रकाशन, तो इसमें जब लाइन से देखोगे आप, क्लियर, या फिर मैं पीडीएफ जो डिस्क्रिप्शन में ऐड करूंगा तो वहां पे जब आप एंट्री देखोगे बहुत सारी एंट्री हमारी दी है, बट मैं कंप्लीट कॉन्सेप्ट को आपको इसी 10 एंट्री में कवर कराने की कोशिश कर दूंगा। कॉन्सेप्ट समझने से मतलब है रटना नहीं है, चीज ध्यान रखना। पहली अगर मैं एंट्री की बात करूं, पहला आपका पूछा जाता है भाई इशू ऑफ शेयर्स, कंपनी में न्यू शेयर्स इशू किए जा सकते हैं। ध्यान से सुनो, वो प्रेफरेंस शेयर भी हो सकता है, मेरा इक्विटी शेयर भी हो सकता है। मैंने अभी सिर्फ शेयर्स की बात की। भाई इक्विटी शेयर जब आप इशू करते हो तो आपको पैसे मिलते हैं, और पैसा आने का मतलब है बैंक आपका डेबिट हो जाएगा, तो बैंक अकाउंट डेबिट, पैसा आता है। ध्यान रखना, जब कोई भी चीज इश्यू करोगे, चाहे डिबेंचर, चाहे इक्विटी शेयर, चाहे प्रेफरेंस शेयर, पैसा आएगा और पैसा आने का मतलब होता है सर हमारा डेबिट, और पैसा जाने का मतलब हमारा होता है क्रेडिट। क्लियर? बिल्कुल। और किसकी वजह से आ रहा है, सिंपल क्वेश्चन क्रिएट होता है मेरा कि भाई किसकी वजह से आ रहा है, तो मैं बोल रहा हूं ना भाई शेयर की वजह से आ रहा है, तो शेयर कैपिटल अकाउंट, ध्यान से समझो, शेयर कैपिटल अकाउंट हमारा क्रेडिट। ध्यान से समझ लो मेरे बच्चे, ध्यान से, इसी एक एंट्री में मेरी दो से तीन एंट्री क-, खत्म हो जाती है। जैसे अब क्वेश्चन में आ गया भाई इश्यू ऑफ इक्विटी शेयर, तो एंट्री क्या पास करोगे, bank account debit to equity share capital account. Preference share आ गया तो क्या पास करोगे entry sir, bank account debit to preference share capital account. Debenture आ गया तो सर क्या पास करोगे, bank account debit to debenture account. Clear है, I hope clear है। अब इसके बाद, इसके बाहर तो इशू ऑफ शेयर्स में या फिर इशू वाले टॉपिक में कोई क्वेश्चन बन ही नहीं सकता। यही तीन चीजें पूछी जा सकती, तीनों का कंक्लूजन निकाल के रख दिया हूं, बाकी आप समझदार हो डिग्री क्लास वाले बच्चों, इतनी Journal Entry तो आप समझ सकते हो। अब यहां बात हो रही है sir, sir, uh, sub division of shares. अब इसका मतलब क्या होता है वो समझो आप, सब डिवीजन ऑफ शेयर्स का। अब यहां पे ध्यान से समझो कि कोई भी एक प्रेफरेंस शेयर होल्डर था जिसका था वन थाउजेंड शेयर्स, ध्यान से समझो वन थाउजेंड शेयर्स था, वन थाउजेंड नहीं, मैं इसको नंबर को कम करता हूं, नंबर को कम करता हूं और एग्जांपल आप समझो कि भाई हंड्रेड शेयर्स था, वो भी कितना हंड्रेड शेयर्स था आपके हंड्रेड वाले, हंड्रेड शेयर्स था हंड्रेड वाला, तो कितना हो गया? अगर मैं अमाउंट की बात करूं हंड्रेड शेयर्स हंड्रेड वाला, तो आप बोलोगे सर टेन थाउजेंड, मल्टीप्लाई करके यही बोलोगे ना। तो जो हमारे शेयर्स थे, सॉरी शेयर होल्डर जो हमारे थे, उन्होंने बोला कि ये सौ वाला शेयर नहीं, अब मुझे क्या करो भाई ये टेन का कर दो, मतलब जो मेरी सिंपल सी ये बोल रहे भाई फेस वैल्यू जो, अ, हंड्रेड का था वो टेन कर दो, तो इसका मतलब नंबर ऑफ शेयर्स कितने हो जाएंगे सर, अब हो जाएगा वन थाउजेंड, हो जाएगा कि नहीं, तभी तो ये टेन थाउजेंड के इक्वल होगा। इसी को बोला जाता है sub division, divide, division means divide होता है भाई, नंबर ऑफ शेयर्स हमारे क्या करो फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग डिवाइड कर दो। क्लियर है कॉन्सेप्ट समझो, सब डिवीजन का कॉन्सेप्ट क्या है। अब देखो इसके आगे की कहानी थोड़ा समझो, सब डिवीजन का अगर कॉन्सेप्ट आपको क्लियर है तो इसके आगे की कहानी देखो इधर कैसे एंट्री पूछी जाती है और कैसे आप दिमाग थोड़ा सा लगा सकते हो, कैसे आप दिमाग थोड़ा सा लगा सकते हो। पहली इसमें मैं दो चीज की बात करूंगा। फर्स्ट चीज, यहां पे अगर मैं आपसे पूछूं कुछ भाई चेंज हो रहा है क्या सर, अमाउंट में तो कोई चेंज नहीं हुआ, अमाउंट में चेंज नहीं हुआ, सिर्फ आपका क्या हुआ फेस वैल्यू चेंज हुआ, फेस वैल्यू आपकी सिर्फ चेंज हुई है। तो एंट्री आपकी जैसे सपोज प्रेफरेंस शेयर था तो मैं यहां पे लिखूंगा प्रेफरेंस शेयर, ध्यान से समझो आप, preference share, preference share capital account to, to preference share capital account, to preference share capital account, ये आपकी एंट्री हो जाती है।
अब बच्चों का डाउट आ गया, डाउट 100% आया होगा, डाउट आया होगा sir preference share capital account to preference share capital account कैसे एंट्री पास हो गई। मैंने बोला देखो इधर उन्होंने चेंज क्या किया भाई, 100 का शेयर को 10 में फेस वैल्यू में कन्वर्ट करा दिया, बाकी अमाउंट में कोई चेंज नहीं, कोई रिडक्शन आपको नहीं दे रहे भाई। ये नहीं बोल रहे 10,000 टोटल अमाउंट तो आप 9,000 लो 8,000 लो, रिडक्शन की बात ही नहीं हो रहा है। पहले केस में रिडक्शन की बात नहीं हो रहा, सिर्फ चेंज करने की बात की है। तो मैंने बोला प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अकाउंट, भाई ये शेयर चेंज हो रहा है ना, पहला जो शेयर था ये 100 वाला, ये मेरा 100 वाला चेंज हो गया कितने में, 10 में। तो ये चीज ध्यान रखना हमेशा हमेशा हमेशा, रिपीट बार बार कर रहा हूं, हमेशा इस टॉपिक में ध्यान रखना भाई, जो चेंज होगा और जिसमें चेंज होगा। मैंने सेंटेंस क्या बोला ध्यान रखना, मैंने सेंटेंस बोला भाई जो चेंज होगा, जो चेंज होगा, कौन चेंज हो रहा है भाई, 100 वाला शेयर जो चेंज होगा वो हमेशा डेबिट होता है, हमेशा डेबिट, स्पेशली लायबिलिटी होल्डर के केस में, असेट्स के केस में नहीं, असेट में मतलब ये रूल लगा देना, जो चेंज होगा और जिसमें चेंज होगा वो क्रेडिट हो जाएगा। चेंज कौन हुआ सर, 100 वाला शेयर, किसमें चेंज हुआ, 10 वाले शेयर में। एक तो ये होगा ट्रिक। अब इसके पीछे का लॉजिक रीजन समझते हैं भाई, क्यों क्रेडिट क्यों डेबिट की बात हो रही है। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पहले आपने रिकॉर्ड किया सर, बिल्कुल रिकॉर्ड किया, तो पहले उसको कैंसिल करो। 100 वाला आपने रिकॉर्ड किया कि नहीं किया है, किया है सर, तो उसको कैंसिल करना पड़ेगा। और भाई एंट्री कैंसिल करने के लिए एक का डेबिट एक का क्रेडिट होना बहुत जरूरी है। आपने जो रिकॉर्ड किया था क्रेडिट साइड में, मींस लायबिलिटी में रिकॉर्ड किया था क्रेडिट में, कैंसिल करने के लिए पहले उसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा सर डेबिट में, और बाद में जो आपकी न्यू एंट्री आई भाई, न्यू फेस वैल्यू जो आपका आ रहा है वो हो गया डेबिट। क्लियर कॉन्सेप्ट है, I hope बच्चों के क्लियर कॉन्सेप्ट होंगे। अब देखो इसी में एक और कॉन्सेप्ट आपका मैं क्लियर कराना चाहता हूँ। क्लियर कॉन्सेप्ट ये कराना चाहता हूँ भाई कि इन केस, इन केस आप समझो कि 100 के शेयर को जब आपने 10 में कन्वर्ट किया तो आपको कुछ रिडक्शन मिला। चलो यहाँ पे ना करा के, ये मैं आगे ऑलरेडी लिखा हूँ, यहाँ पे कराऊंगा, इसके बाद वाली एंट्री में वो कॉन्सेप्ट कराऊंगा, ध्यान से देखो। अगला टॉपिक आया कन्वर्जन, कन्वर्ट कराने की बात हो रही है। अब यहां पे देखो क्या कन्वर्ट कराने की बात हो सकती है। जैसे एग्जांपल आप समझो, बोल सकते हैं कि शेयर्स को आप कन्वर्ट करा दो, ध्यान रखो शेयर्स को कन्वर्ट कराओ आप इक्विटी स्टॉक में। बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते सर? बिल्कुल बोल सकते हैं, ध्यान से समझो आप, इक्विटी स्टॉक में। तो एंट्री क्या होगी, बहुत सिंपल सा भाई, कन्वर्ट कौन हो रहा है सर, शेयर्स कन्वर्ट हो रहा है, उसको कर दो डेबिट। ध्यान से समझो आप, डेबिट जिसमें कन्वर्ट हो रहा है उसको कर दो क्रेडिट। किसमें कन्वर्ट हो रहा है, इक्विटी स्टॉक।
अकाउंट हो गया क्रेडिट। मैंने क्या सेंटेंस बोला, जो कन्वर्ट हो रहा है भाई डेबिट, स्पेशली लायबिलिटी होल्डर के केस की मैं बात कर रहा हूं, जिसमें कन्वर्ट हो रहा है उसको कर दो क्रेडिट। सर हमेशा यही आएगा क्या, शेयर्स टू इक्विटी स्टॉक ही आएगा क्या? बिल्कुल नहीं, चेंज हो सकता है। चेंज क्या हो सकता है, ध्यान से देखो इधर, अपोजिट बोल सकते हैं, इक्विटी स्टॉक को कन्वर्ट करने के लिए बोल सकते हैं आपके शेयर्स में, तो आपको एंट्री को अपोजिट कर देना, जो कन्वर्ट होगा ध्यान रखना इस कन्वर्जन वाले का मैं सीधा कंक्लूजन पार्ट लिख दूं, अगर मैं, मैं बताना चाहता हूं भाई कि जो कन्वर्ट होता है, जैसे ऊपर मैं लिखा था ना भाई, जो कन्वर्ट होगा वो मेरा हमेशा डेबिट होगा, और जिसमें कन्वर्ट होगा, बस यही कॉन्सेप्ट है भैया, यही मूल मंत्र है आपके इस टॉपिक का। जो कन्वर्ट होता है डेबिट, जिसमें कन्वर्ट होता है क्रेडिट। अब मैं बोल दूं भैया preference share ten percent preference share change हो रहा है एट परसेंट में, कोई दिक्कत नहीं सर, टेन परसेंट चेंज हो रहा है ना, कौन चेंज हो रहा है सर, टेन परसेंट डेबिट करो, किसमें कन्वर्ट हुआ सर, एट परसेंट क्रेडिट करो। क्लियर है कि नहीं है? Ten percent debenture eight percent debenture में कन्वर्ट हुआ सर, चेंज कौन हो रहा है, जो कन्वर्ट हुआ टेन परसेंट डिबेंचर किसमें कन्वर्ट हुआ सर, एट परसेंट डिबेंचर में कन्वर्ट हुआ। तो जो सिंपल लॉजिक भाई, जो कन्वर्ट होगा डेबिट, जिसमें कन्वर्ट हुआ क्रेडिट। अब इसमें एक क्वेश्चन निकल के आ रहा है, क्वेश्चन निकल के आ रहा है, ध्यान से समझो इधर। इन केस समझो शेयर कितने का था सर, एक लाख का था, ध्यान से समझ लो इधर पे, हो सकता है इक्विटी शेयर भी बोले भाई यहाँ कोई रिडक्शन नहीं, एक लाख रुपया इक्विटी शेयर में कन्वर्ट करो। मैंने बोला बहुत सिंपल एंट्री है sir, share capital account debit, कितने का था सर पुराना, एक लाख का था, कन्वर्जन की जो बात हुआ वो बोले गए एक लाख में ही। पहला केस बन सकता है सर, बिल्कुल बन सकता है। सेकंड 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 आप समझो जो आपका शेयर्स था, ध्यान से समझो, जो आपका शेयर्स था वो था एक लाख का। अब बोले जो कन्वर्ट कन्वर्ट कर रहे हो आप मेरे को इक्विटी स्टॉक में, ध्यान से देखो इधर, जो आप कन्वर्ट कर रहे हो इक्विटी स्टॉक में ना, वो आप कर दो एटी थाउजेंड का, ट्वेंटी थाउजेंड का रिडक्शन दे रहा हूं मैं, ट्वेंटी थाउजेंड का क्या रिडक्शन है, रिडक्शन के केस में कंपनी को, ऑर्गेनाइजेशन को बेनिफिट मिलता है। तो ध्यान से देखो एंट्री क्या पास करोगे, पहले रूल, अमाउंट की बाद में बात करना, पहले एंट्री क्या है। तो मैंने बोला था जो कन्वर्ट हो रहा है तो शेयर्स कन्वर्ट हो रहा है ना, मैंने बोला क्या कन्वर्ट हो रहा है, तो आप बोलोगे सर शेयर्स, तो मैंने बोला भाई shares account debit, share capital account debit, जो कन्वर्ट होंगे देखेंगे, और जिसमें कन्वर्ट हो रहा है सर इक्विटी शेयर में कन्वर्ट हुआ, तो आप लिखो यहाँ पे इक्विटी शेयर अकाउंट कितना, अब अमाउंट जब पुटअप करोगे, पुराना था सर वन, लेकिन जो कन्वर्ट हुआ सर एटी का ही कन्वर्ट हुआ, और आपको तो इतना पता ही है Journal Entry में सर हमारी टैली होनी चाहिए, डेबिट क्रेडिट इक्वल होना चाहिए। यहाँ पे ट्वेंटी का डिफरेंस है, तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ ना ट्वेंटी का बेनिफिट मिला कि नहीं कंपनी को मिल रहा है सर, ट्वेंटी का रिडक्शन है, और जो रिडक्शन मिलेगा ध्यान रखना उसको हम लोग बोलेंगे कैपिटल रिडक्शन अकाउंट, बाद में वहीं पे वो शिफ्ट हो जाएगा।
अब बच्चे का डाउट, सर कैपिटल रिडक्शन का क्या कॉन्सेप्ट है, कैपिटल रिडक्शन का क्या कॉन्सेप्ट है उसके बारे में बताइए। चलिए उसके बारे में बताएँगे और डिटेल में। यहाँ पे सिंपल सा आपको याद रख लेना है भाई, कुछ टॉपिक है, कुछ बोलते ना कि भाई मूल मंत्र है इस टॉपिक के। अगर किसी एंट्री से कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट नजर आ रहा है कंपनी को, या फिर लॉस, दो ही चीज नजर आएगा। ध्यान से देखना, अगर लायबिलिटी होल्डर की वजह से या फिर असेट्स की वजह से मुझे प्रॉफिट हो रहा है या फिर लॉस हो रहा है, किसी भी केस की वजह से अगर प्रॉफिट हुआ है, ध्यान से देख लो, सुन लो, समझ लो, अगर प्रॉफिट हुआ है तो प्रॉफिट के केस में जो मेरा कैपिटल रिडक्शन रहेगा, कैपिटल रिडक्शन, और यहां मैं शॉर्ट्स में लिख रहा हूं, चलो नहीं कंप्लीट लिखता हूं, कैपिटल रिडक्शन। प्रॉफिट के केस में कैपिटल रिडक्शन आपका हो जाएगा क्रेडिट, आप यहां लिख लो कैपिटल रिडक्शन होगा क्रेडिट, और लॉस के केस में रहेगा डेबिट। ये बहुत बड़ी लाइन, बहुत बड़े सेंटेंस की मैंने बात किया, ये सेंटेंस, ये चीज माइंड में रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैंने यहीं आपको बता दिया है कि अगर किसी एंट्री से कोई असेट्स, कोई लायबिलिटी से कंपनी को बेनिफिट मिल रहा है, कैपिटल रिडक्शन कर देना क्रेडिट उस केस में, लॉस हो रहा है तो कैपिटल रिडक्शन कर देना डेबिट। ये चीज माइंड में फिट कर लो आप, ये टॉपिक काफी आसान बन जाएगा आपके लिए। Reduction in rate of dividend जो मैंने अभी बात किया था पीछे, वैसे ही अलग एंट्री नहीं है भाई, वही चीज आपसे घुमा फिरा रहे हैं। बोलने का आपका जो 10% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल था ना भाई, उसको आप कन्वर्ट कर दो 8% में। मैंने बोला कन्वर्ट कर सकते हैं भाई, मैंने अभी तो आपको पीछे जस्ट कॉन्सेप्ट सिखा के आ रहा हूं कि भाई जो कन्वर्ट होगा वो कर दो बिना सोचे समझे आप डेबिट, जिसमें कन्वर्ट होगा उसको लगा दो credit. Sentence repeat, sentence repeat sir. मैंने बोला मेरे बच्चे जो कन्वर्ट होगा, कन्वर्ट कौन हो रहा है, 10% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल अकाउंट कन्वर्ट हो रहा है, कर दो डेबिट, जिसमें कन्वर्ट होगा वो हो जाएगा क्रेडिट। यहां पे एक और कोड वर्ड, एक और बेसिक चीजें लिख के हाईलाइट कर लेना। क्या सर? मैंने बोला भाई जो कन्वर्ट होगा अपने हिसाब से लिख लेना जैसे आपको इजी लगे, भाई जो कन्वर्ट होगा और सेकंड है कि जिसमें कन्वर्ट होगा। बहुत सारी एंट्री तो यही सब रिपीट होती हैं भाई। जो कन्वर्ट होगा ना, जो कन्वर्ट होगा वो है डेबिट, जिसमें कन्वर्ट होगा वो है क्रेडिट। ये बहुत इंपॉर्टेंट और एक इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दिया, क्लियर है?
ये आप नोट डाउन कहीं ना कहीं कर लेना। मैंने बोला एंट्री पास कर सकते हो, बच्चा बोलेगा बिल्कुल सर, लेकिन ध्यान से देखो ना इसमें केस भी तो बन सकता है सर, दो केस हो सकते हैं ना। मैंने बोला ten percent preference share capital जो मेरा था भाई ना एक लाख रुपए पहले का था और कन्वर्ट भी एक लाख रुपए में करो, कर सकते हैं कि नहीं कर सकते सर? बिल्कुल। तो सेम फिर से वही केस बन सकता है भाई, एक लाख का अस्सी हज़ार बोल सकते हैं कि नहीं भाई? टेन लाख प्रेफरेंस शेयर कैपिटल मेरा पहले इसे एक लाख था और एट परसेंट में जो कन्वर्ट करना है वो बोल रहे हैं आप करो अस्सी हज़ार, मतलब एंट्री क्या पास करूंगा? एंट्री तो सर ये तो कॉमन सी रहेगी, preference share capital account debit, ये कितना था ध्यान रखना एक लाख, लेकिन जो कन्वर्ट हुआ ना eight percent, eight percent preference share capital account, ये कन्वर्ट हुआ, ध्यान रखना ये कन्वर्ट हुआ सर एटी थाउजेंड, अस्सी हज़ार, तो ट्वेंटी का डिफरेंट आ रहा है। तो ट्वेंटी का डिफरेंट मैं अगर आपसे पूछूं प्रॉफिट हुआ कि लॉस, प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस, ये बता दो ना मुझे सर। कोई भी बच्चा बता देगा सर प्रॉफिट हो रहा है। भाई जब लायबिलिटी होल्डर अपने को रिडक्शन देते हैं तो उस केस में हमें होता है प्रॉफिट, और प्रॉफिट अगर है तो कैपिटल रिडक्शन क्या करने के लिए बोला हूँ, प्रॉफिट के केस में क्रेडिट कर दो, तो मैंने लिख दिया क्रेडिट। मतलब दो केस है, या तो टोटल अमाउंट को बोलते हैं कन्वर्ट कर दो आप, चाहे रेट ऑफ डिविडेंड के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे नॉमिनल वैल्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, फेस वैल्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, कैसे भी बोलेंगे तो भाई अगर सेम है कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपका कुछ कम हो रहा है तो कैपिटल रिडक्शन को शिफ्ट कर दो क्रेडिट। कॉन्सेप्ट क्लियर है? I hope बच्चों का कॉन्सेप्ट क्लियर है। वही सेम कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ कैपिटल रिडक्शन, क्योंकि और अगर शॉर्ट्स एंट्री कर देता तो बच्चे बोले सर कितने शॉर्ट्स आप कर दे रहे हो। मैंने बोला यहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट है जो अभी पीछे जस्ट आप सीख के आ रहे हो। मैंने बोला अगर आपको, अगर आपको जो आपका इक्विटी शेयर कैपिटल है, अब ध्यान रखना इक्विटी शेयर आ सकता है, प्रेफरेंस शेयर आ सकता है, डिबेंचर होल्डर आ सकता है, कोई भी आ सकता है आपको। इक्विटी शेयर जो कैपिटल हमारे भाई साहब थे, इन्होंने बोला भाई हमें चेंज करो, कितना भी एग्जांपल समझो आप, ट्वेंटी थाउजेंड था, तो इन्होंने बोला मुझे कर दो सेम इक्विटी शेयर कैपिटल ही करो, तो equity share equity share capital में ही कन्वर्ट हुआ है, कहीं और कुछ नहीं कन्वर्ट हुआ। लेकिन कितना ना ये कुछ तो रिडक्शन दे रहे हैं कंपनी को, कितना, अब एग्जांपल समझो फिफ्टीन का, तो कंपनी को कितना बेनिफिट हुआ सर, फाइव थाउजेंड का बेनिफिट्स। तो ये क्या दिखेगी कंपनी, बेनिफिट हुआ तो कैपिटल रिडक्शन सोचना ही नहीं है, कैपिटल रिडक्शन को कर दो आप क्रेडिट, क्या कर दो, क्रेडिट कर दो। हो सकता है कि नहीं कैपिटल रिडक्शन, वैसे कोई न्यू एंट्री तो नहीं है, पीछे यही पढ़ के आप आ रहे हो कि चेंज होता है, चेंज करेंगे, अगर कोई रिडक्शन है तो क्रेडिट कर दो। सर बच्चे ये बच्चों का एक डाउट जरूर आना चाहिए, सर ये हमेशा ट्वेंटी का फिफ्टीन होगा, टेन होगा, भाई कम ही होगा कि ज़्यादा भी हो सकता है? प्रैक्टिकल के केस में कम ही होगा, प्रैक्टिकल के केस में आपके हिसाब से कम ही होगा। वैसे किसी समय तो ऐसा हुआ नहीं कि ज़्यादा हो जाएगा, अगर ज़्यादा हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है ना, कंपनी को लॉस होगा तो कैपिटल रिडक्शन कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, आपका डेबिट में शिफ्ट हो जाएगा। कहाँ पे शिफ्ट होगा आपका, डेबिट साइड में शिफ्ट हो जाएगा। क्लियर कॉन्सेप्ट है। चलिए अगले एंट्री पे शिफ्ट होते हैं। असेट्स के बारे में क्या क्या एंट्री पूछी जा सकती है, ध्यान से देख लो, अब ध्यान से देख लो, ध्यान से देख लो और समझ लो। पहला असेट्स डेप्रिशिएट हो सकता है सर, जिसको हम लोग इंक्रीज या फिर डिक्रीज, तो डेप्रिसिएशन को स्पेशली डिक्रीज ही बोलेंगे। मैं आपसे बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ, जब असेट डेप्रिशिएट होगा आपका मतलब कंपनी का प्रॉफिट हुआ कि लॉस, सिर्फ इतना मेरे को बताओ, कंपनी का प्रॉफिट होता है कि लॉस होता है? तो सर डेप्रिसिएशन मतलब होता है असेट की वैल्यू कम होना, तो भाई कैसे प्रॉफिट हो सकता है किसी कंपनी के लिए? ये तो हम लोग बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं सर, डेप्रिसिएशन कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से लॉस होता है। और मैंने बताया कि अगर लॉस होता है, अगर आपका लॉस होता है डेप्रिसिएशन, तो मैंने बताया तो लॉस के केस में कैपिटल रिडक्शन को आप क्या लिखोगे? तो सर आपने बताया था कैपिटल रिडक्शन हो जाएगा डेबिट, तो मैं लिखूंगा कैपिटल रिडक्शन, ध्यान से समझ लो, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट डेबिट, और कौन सा असेट किस असेट की वजह से हो रहा है वो लिख दो क्रेडिट। देखो कितना सिंपल सा एंट्री, ये सिर्फ रिडक्शन का कॉन्सेप्ट आप क्लियर कर लिए, जो मैंने पीछे प्रीवियस, अ, स्लाइड पे आपको दिखाया वो क्लियर हो गया, तो काफी कॉन्सेप्ट क्लियर। देखो डेप्रिसिएशन आएगा, इसका मतलब है सर एप्रिसिएशन पूछा जा सकता है, मैंने बोला बिल्कुल पूछा जाएगा भाई, क्यों नहीं पूछा जाएगा। एप्रिसिएशन अगर मैं पूछता हूं आएगा तो एंट्री क्या लिखोगे? एप्रिसिएशन मतलब होता है सर असेट की वैल्यू बढ़ जाना, और असेट की वैल्यू बढ़ना मतलब हमारे लिए सर प्रॉफिट का काम बनता है। इसका मतलब है प्रॉफिट हुआ तो आपने सिखाया कि कैपिटल रिडक्शन को कर दो क्रेडिट, कैपिटल रिडक्शन को कर दो क्रेडिट, और जिस असेट की वजह से बढ़ा है उनको कर दो डेबिट। अगर ध्यान से एंट्री देखो, दोनों एंट्री अपोजिट है कि नहीं है, तो मेरे बच्चे बोलेंगे बिल्कुल सर, असेट को लेके दो चीज और कुछ आ सकता है सर, और कुछ आ सकता है। बच्चे बोलेंगे सर कोई और एंट्री बन सकती है, बन सकती है, बन सकती है। अगर internalreconstruction पढ़े हो तो पता होना चाहिए सर और एंट्री बनती है, बिल्कुल बनेगी। असेट, असेट भाई हमारा क्या होगा, सेल्स होगा। अब सर सेल्स होगा तो दो केस बन सकता है, दो क्या मैं बोलूंगा तीन केस बन सकता है। या तो असेट प्रॉफिट पे बिकने वाला है, या तो लॉस पे बिकने वाला है, या फिर नो प्रॉफिट नो लॉस का केस बन सकता है। बन सकता है कि नहीं सर? बिल्कुल। अब देखो इधर, अब देखो इधर समझो, पहला, पहला मैं बताता हूं, अगर नो प्रॉफिट नो लॉस का केस है, ना प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ, भाई जितने का असेट था उतने का मैंने सेल किया, तो सिंपल है, असेट बेचूंगा पैसा आएगा, पैसा आने का मतलब बैंक अकाउंट, पैसा आता है तो भाई बैंक हमारा फटक से डेबिट हो जाता है, और किसकी वजह से भाई आया ना वो क्रेडिट करो टू असेट्स अकाउंट। किसी बच्चे को इसमें डाउट कंफ्यूजन है सर? बिल्कुल नहीं है। सेकंड प्रॉफिट का केस समझते हैं। देखो पैसा आया, ध्यान से समझो, अब यहाँ पे काफी बच्चे कंफ्यूजन होते हैं जो रट के जाएंगे। मैंने बोला देखो इधर कोई एसेट था जो कि था टेन थाउजेंड का, मैंने बेचा कितने, बारह हजार में। ध्यान से समझो, दस का था बारह में बेचा, तो बैंक में कितना पैसा आया, तो आप खुद से बोलोगे सर बारह हजार आया। ध्यान से समझो, बहुत सिंपल एंट्री, दस का था बारह में बेचा, बारह मेरे पास आया, और मैंने बोला हमारे पास से क्या गया, कोई एसेट गया, मतलब फर्नीचर जो भी होगा वो गया, एसेट कितने का गया, तो आप खुद से बता रहे हो सर टेन थाउजेंड का एसेट गया, इसका मतलब ये दो हजार का क्या आया, टू प्रॉफिट एंड लॉस, लेकिन माना क्या जाएगा, प्रॉफिट माना जाएगा। क्या माना जाएगा, प्रॉफिट माना जाएगा। बच्चे काफी कंफ्यूजन में रहते हैं जब इसको रट के जाते हैं। और मैंने बोला जब लॉस हुआ तो क्या करोगे, यही सेम एंट्री आप सीखो भाई, बैंक अकाउंट दस हजार का फर्नीचर था, आठ हजार में बेचा, तो बैंक में कितना पैसा आया, तो आप खुद से बोल रहे हो सर आठ हजार। और मेरा जो असेट गया टू असेट्स, कितने का असेट्स गया सर, असेट्स तो मेरा गया टेन थाउजेंड, तो आप तो क्रेडिट में दिखा रहे हो टेन थाउजेंड, डेबिट में आपका दिख रहा है सिर्फ एट थाउजेंड, इसका मतलब डेबिट में टू थाउजेंड की एंट्री हमारी और आएगी, और वो किस नाम से आएगी sir, profit and loss account के नाम से आएगी। अगर किसी बच्चे ने असेट का पूरा कॉन्सेप्ट सीखा है तो मुझे बताओ कि कोई और एक एंट्री है क्या जो मिस रह गई है, मतलब ये कोई और एंट्री असेट को लेके कोई बाकी है क्या? अगर इंफॉर्मेशन होगा तो नीचे जल्दी से कमेंट में ऐड करना। वैसे मुझे लगता है शायद से कंप्लीट है, पढ़े लिखे होगे तो जरूर रिप्लाई कर दोगे कि सर बाकी है। तो लाइबिलिटी को लेके दो कॉन्सेप्ट हमारे लिए पास फिर से आ जाते हैं, या तो लाइबिलिटी हमारी इंक्रीज होगी, इसमें तो सेल वाला कॉन्सेप्ट होता नहीं है, या फिर लाइबिलिटी हमारी से डिक्रीज होगी। होता है देखने मिलेगा भाई, क्रेडिटर्स हमारी कुछ लाइबिलिटी को माफ कर देते हैं, वो सब केस आपको देखने यहाँ मिलेगा जरूर। लाइबिलिटी इंक्रीज होना, आप खुद से समझो लाइबिलिटी को क्या समझते हैं, इन शॉर्ट सिंपल से भाषा में बोलते हैं भाई कर्जा, कर्जा बढ़ रहा है, कर्जा बढ़ रहा है सर, प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, बस इतना पॉइंट पकड़ लो। तो कोई भी बच्चा बताएगा सर लाइबिलिटी का बढ़ना हमारे लिए नुकसान है, और नुकसान है तो मत सोचो कुछ, लॉस है तो कुछ मत सोचो, कैपिटल रिडक्शन अकाउंट कर दो डेबिट, और जिसकी वजह से, बहुत सिंपल आंसर मेरा रहता है भाई, जिसकी वजह से ये रिडक्शन हुआ है उनको आप कर दो क्रेडिट। तो मैं लाइबिलिटी वर्ड लिख रहा हूं, अभी सब में जो भी लाइबिलिटी मेंशन होगी वो लाइबिलिटी का नाम लिखूंगा मैं। क्लियर है? इसका मतलब सर डिक्रीज वाले केस में उल्टा होगा, डिक्रीज होना मतलब होता है कम होना, लाइबिलिटी का कम होना मतलब मेरे लिए प्रॉफिट का काम है, प्रॉफिट का काम है तो कैपिटल रिडक्शन कर दो क्रेडिट, कैपिटल रिडक्शन कर दो आप क्रेडिट, एंड डेबिट में आपका जाएगा क्या, जो लाइबिलिटी भाई जो रीजन है उसका वो कर दो। तो यहां पे रीजन है मेरा liabilities account debit. Clear concept है लाइबिलिटी को लेके, और कोई चीज आ सकती है क्या, कोई और इंफॉर्मेशन आ सकती है क्या? आ सकती है, लेकिन मुझे लगता है शायद से मैंने उसके अलग से स्लाइड बनाया है क्या, नहीं आई थिंक अलग से स्लाइड नहीं है, तो चलो इसी में सेटल करना पड़ेगा उसको। क्या चीज़, कौन सी एंट्री आ सकती है सर?
मैंने बोला कोई अनरिकॉर्डेड, अनरिकॉर्डेड भी तो हो सकती है ना, अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी हो सकती है कि नहीं हो सकती है? कोई लायबिलिटी था जो कि अनरिकॉर्डेड था लेकिन अब पता चल गया है, पता चल गया तो रिकॉर्ड करना पड़ेगा, रिकॉर्ड करना पड़ेगा मतलब लायबिलिटी को रिकॉर्ड करना मतलब फिर से हमारे लिए सर लॉस का पॉइंट है। और ये वाला same concept copy, capital reduction account debit, क्योंकि वही कॉन्सेप्ट है ना भाई, तो बहुत सिंपल से आंसर मिलता है कैपिटल रिडक्शन अकाउंट डेबिट, और जिस लायबिलिटी को आप रिकॉर्ड करोगे वो लिख दो आप क्रेडिट। क्लियर है? बस लायबिलिटी में इसके बाहर कुछ नहीं पूछा जाएगा आपसे। क्लियर? एक इंपॉर्टेंट, ये तो भाई इंपॉर्टेंट क्या, ये तो कंपलसरी एंट्री आप इसको बोलो। कौन सी एंट्री आप इसको बोलोगे? आपको ये चीज बोलना है, ध्यान रखना, आपको ये चीज बोलना है कि ये भाई कंपलसरी एंट्री हर एक सम में पूछी जाती है, हर एक सम में पूछी जाएगी। इसके लिए इसको मैंने लिखा थ्री स्टार, ये याद कर लो, ये सबसे पहले एग्जाम में जाके लिख देना क्योंकि ये एंट्री आएगी। मैंने बताया था, जैसे अगर आपको ध्यान में होगा किसी भी, अ, कंपनी जो कंटिन्यू लॉस में जा रही है तो इसका मतलब वो आपका इंटेंजिबल एसेट कुछ भी नहीं है। गुडविल कैसे हो सकता है किसी भी कंपनी का जो कंटिन्यू चार से पाँच साल छः साल लॉस में चल रही हो? फिक्टिशियस एसेट को आप इग्नोर करो भाई, उनको हटा दो। इसका मतलब है सर जितने भी हमारे इंटेंजिबल है, फिक्टिशियस एसेट है, उनको हटाना पड़ेगा, उनको निकालना पड़ेगा। हमारे एसेट को निकालना मतलब आपके लिए प्रॉफिट है कि लॉस है? तो कोई भी स्टूडेंट यहाँ पे आंसर दे सकता है सर लॉस है, और लॉस है तो एक चीज़ माइंड में फिट कर लो, कैपिटल रिडक्शन बिना सोचे समझे कर दो डेबिट, और जिस रीज़न की वजह से वो प्रॉफिट या फिर लॉस हुआ, तो इस केस में तो फिलहाल लॉस है, तो लॉस जिस रीज़न की वजह से लॉस हुआ उनको यहाँ लिखो। तो आप मेंशन करोगे sir to intangible asset, intangible asset and कौन सा असेट है हमारा, टू फिक्टिशियस असेट है। क्लियर है? तो ये एंट्री कंपलसरी हर एक सम में पास करना है, चाहे आपको नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन में बोला हो या फिर नहीं बोला हो। अगली सेकंड लास्ट एंट्री पे शिफ्ट होते हैं sir, arrears of preference dividend important है। इंपॉर्टेंट इसलिए मैं बोल रहा हूँ ना कि इसमें बच्चे गलतियां कर देते हैं, गलतियां करते हैं क्योंकि यही एंट्री है ना थोड़ी सी जो डिफरेंट चलती है। क्या है ध्यान रखना। अब आपका प्रेफरेंस शेयर वहां पर नीचे एडिशनल इन्फॉर्मेशन में दिखता है कि भाई जो आपके, अ, प्रेफरेंस डिविडेंड था तीन चार चार साल का पेमेंट ही नहीं किया गया, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर जो थे हमारे बोलते भाई कंप्लीट वेव्ड है, मतलब कंप्लीट माफ कर देते हैं। मतलब पहला केस ये बन सकता है सर, पहला केस इसमें ये बन सकता है भाई कंप्लीट बोलेंगे, क्लियर वर्ड बोलते हैं भाई वेव्ड, कि भाई कंप्लीट माफ कर रहे हैं हम लोग। तो मैंने बोला जब कंप्लीट माफ ही कर रहे हो तो इसको मैं लिखूंगा नो एंट्री, भाई कोई भी एंट्री नहीं है।
और ध्यान रखना इधर कोई भी एंट्री क्यों नहीं, नहीं तो बच्चे बोलेंगे सर ये तो लायबिलिटी में था, लायबिलिटी माफ हो रही है तो मतलब प्रॉफिट की बात हो रही है। ये ध्यान रखना ये कंटिंजेंट लायबिलिटी में शिफ्ट होता है, क्योंकि ये आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन नोट में लिखा दिखेगा वो, तो इस केस में ध्यान रखना वो नो एंट्री का पार्ट है, क्योंकि उसको लायबिलिटी नहीं माना जा रहा है। अगर बैलेंस शीट में रिकॉर्ड होता, बैलेंस शीट में कोई एंट्री अगर रिकॉर्ड है वो माफ की जा रही है तो प्रॉफिट या फिर लॉस का केस बनेगा, लेकिन जो बैलेंस शीट में ही नहीं है सर, नोट में दिया है हमारे, तो वो कैसे लायबिलिटी मानी जा सकती है, कंटिंजेंट लायबिलिटी का पार्ट है और उसमें अगर माफी की जा रही है तो सर नो एंट्री, प्रॉफिट नहीं होगा। लेकिन जब पेमेंट करोगे तो आपके बैलेंस शीट से जाएगा भाई, कैश से पैसा जाएगा, उस केस में लॉस हो सकता है। जैसे मैं बताने जा रहा हूं अभी सेकेंड केस, हमेशा वेव थोड़ी करेंगे भाई, पेमेंट भी करना पड़ेगा, पेमेंट का भी केस बनेगा आपका। तो जब पेमेंट का केस बनेगा तो आपको एंट्री क्या करनी पड़ेगी, ध्यान से देखो भाई, लॉस हुआ, लॉस हुआ तो आप लिखोगे capital reduction account debit. Important entry है, गलतियां लोग करते हैं। Capital reduction account debit to preference share holder account. Clear है? ये ध्यान रखना, इसमें दो एंट्री पास होती है। ये तो अभी आपने रिकॉर्ड किया भाई, पेबल है, पे नहीं किया है, पेबल है, रिकॉर्ड किया। अब पेमेंट कर दो, पेमेंट करोगे तो पैसा आएगा कि जाएगा, तो कोई भी बच्चा बता सकता है भाई पैसा जाएगा, क्योंकि आप पेमेंट करने वाले हो ना, पैसा जाएगा। और किसको जाने वाला है सर? प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जाने वाला है, तो जिसको पैसा जा रहा है उनको कर दो आप डेबिट। तो preference share holder account debit. अब इसमें जो गलतियां बच्चे करते हैं ना, यही चीज, एक ही एंट्री रिकॉर्ड करते हैं सीधा पेमेंट की, तो वहां पे गलती कर जाएंगे वो। तो इसलिए ध्यान रखना सिस्टम से दो एंट्री रिकॉर्ड करना। क्लियर है? पहले पेबल का फिर पेड का। चलिए लास्ट आपकी एंट्री है भाई रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंसेस। वैसे देख के आंसर कोई भी बता सकता है भाई, एक्सपेंस आपका हुआ है तो प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ? लॉस हुआ सर, और लॉस हुआ तो कैपिटल रिडक्शन अकाउंट डेबिट, और एक्सपेंस हुआ है तो सर पैसा देना पड़ेगा टू बैंक अकाउंट। क्लियर है? ये आपको करना क्या है, ये 10 एंट्री रिकॉर्ड करके रख लेनी और कल से प्रैक्टिकल जब हमारा चालू होगा ना तो आपको क्या करना है, मैच कर लेना। सर इसके बाहर से भी कोई एंट्री आई है क्या, ये 10 में से या फिर इसी के बेस पे आपको एंट्री मिलने वाली है। तो हर एक बच्चे को 10 एंट्री का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे तरीके से क्लियर कर लेना है, क्योंकि इसके बाद जो हमारे लेक्चर चालू हो जाएंगे general and ledger, general ledger, क्योंकि यही ज़्यादा पूछा जाता है आपके एग्जाम में। तो इसीलिए ध्यान रखना Journal Entry का कॉन्सेप्ट, जब आपको Journal Entry ध्यान में नहीं होगा, याद नहीं होगा, ट्रिक नहीं समझा होगा, तो आपके आने वाले सम्स के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसीलिए मेरा सजेशन है हर एक बच्चे को पहले Journal Entry का कॉन्सेप्ट क्लियर करो, उसके बाद अपने लेक्चर्स स्टार्ट करो। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, जहां पे हम लोग बात करेंगे आपके प्रैक्टिकल क्वेश्चन के बारे में। आज के वीडियो में किसी भी बच्चों को डाउट कंफ्यूजन अगर क्रिएट होता है तो नीचे जल्दी से कमेंट में ऐड कर दो, या फिर कॉन्सेप्ट क्लियर है तो वीडियो को लाइक कर देना, अच्छे अच्छे कमेंट ऐड करो और जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके चैनल का लिंक हमारे कॉमर्स सेक्शन वाले बच्चों को शेयर करते रहो ताकि उनको इस चैनल के थ्रू बहुत बड़ा एडवांटेज मिलता रहे। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।